नमस्कार, मैं आस्था आज आप लोगों को माता शीतला के व्रत की विधि बताऊंगी और कैसे पूजा करनी है ये भी बताऊंगी। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अलग-अलग क्षेत्रों में इस व्रत का क्या विधान है। कई क्षेत्रों में ये व्रत जो है सप्तमी तिथि को किया जाता है और कई क्षेत्रों में चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी से आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को किया जाता है। तो हम तो ज़्यादा वैसे चैत्र मास की अष्टमी तिथि को ही सब लोग मनाते हैं। तो इसमें भोग का बड़ा महत्व है। कई जगहों पर चावल और घी का भोग लगता है, कई जगहों पर इसमें खीर बनाई जाती है, पुए पकाए जाते हैं, दही होती है, रबड़ी होती है। कहने का मतलब सारा ठंडा भोग ही माता को लगता है। तो ये हो गई सामग्री जो भोग में लगेगी। अब मैं पूजा कैसे करनी है आपको बताऊं। सबसे पहले हमें सुबह उठकर जो प्रसाद है वो हमें रात में ही बना लेना है, क्योंकि माता शीतला को बासी भोज भोजन का भोग लगता है और अष्टमी वाले दिन जिस दिन हम व्रत करते हैं घर में चूल्हा नहीं जलाया जाता। तो सुबह हम स्नान इत्यादि करके व्रत का संकल्प करके पूजा के लिए सामग्री इकट्ठी कर लेंगे। हम दो थाली लेंगे, एक थाली में हम जो भोग हमें लगाना है माता को वो सारा रख लेंगे और दूसरी थाली में हम रख लेंगे रोली और चंदन, अक्षय यानी कि चावल, मौली, पुष्प, ये सब हम रख लेंगे। और हाँ, भोग में हमें ठंडा जल ज़रूर रखना है और ध्यान रहे कि हम कोई भी दीपक प्रज्वलित नहीं करेंगे पूजा करने में, ना कोई धूप दीप जलाएंगे हम। और मंदिर जाके या फिर घर में हम किसी भी जगह पर ये पूजा कर सकते हैं। कुछ लोग नीम के पेड़ की भी पूजा करते हैं विधि विधान से, जैसे हम मूर्ति पूजा करते हैं। तो हम मान लीजिए मंदिर में या घर में करते हैं तो हमें ऐसे करना है, या फिर नीम के पेड़ की भी करें तो ऐसे ही करना है। सबसे पहले हमें शीतल जल चढ़ाना है और टीका लगाना है रोली का, और फिर अक्षत चढ़ाना है, मौली चढ़ानी है, फल फूल जो हमें ला, लाए हैं साथ वो चढ़ाना है, वस्त्र भी चढ़ाए जाते हैं। और फिर हमें भोग लगाकर माता को फिर से हमें जल चढ़ाना है और थोड़ा सा जल हमें बचाकर घर में लाना है और घर के सभी स्थानों पर छिड़क देना है, सभी के ऊपर भी छिड़कना है। ये शीतल जल सबके ऊपर छिड़कना बहुत अच्छा होता है। और माता से प्रार्थना करनी है कि माता हमेशा शीतल रहो, ठंडी रहो। ऐसे कहते हुए हमें माता से अनेकों प्रकार से प्रार्थना करनी चाहिए। नमस्कार। अब अगली वीडियो में आपको व्रत की कथा बताऊंगी। हालांकि मैंने बहुत सारी कथाएं बता रखी हैं आपको, पर एक व्रत की विशेष कथा जो की जाती है वो मैं आपको बताऊंगी। और साथ ही अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।